खेसारी लाल यादव के कई गीत आए होली पर, लेकिन इस बार होली के गीतों में वो बात नहीं रही जैसे कि हर बार खेसारी के होली के गीतों में बात रहती है। अभी तक खेसारी का कोई भी गाना इस तरह का नहीं है जिसे आप ये कह सकते हैं कि ये होली का एंथम बन सकता है। ऐसे में समय समय पर जिस तरह की कंट्रोवर्सी हो रही है खेसारी की भोजपुरी इंडस्ट्री में, उसे लेकर अब दर्शकों की अलग अलग राय बनती जा रही है। तो चलिए हम आपको बताते हैं कि दर्शक क्या कहते हैं, जनता जनार्दन क्या कहती है। इसमें से कुछ लोग खेसारी को ट्रोल करते हैं और ये कहते हैं कि खेसारी लाल यादव ये जान चुके हैं कि उनका इस बार का होली सॉन्ग नहीं चलने वाला है, इसलिए ऊल जलूल की कंट्रोवर्सी कर रहे हैं। जहां अरविंद ने माफ़ी मांग ली थी तो कट, जहां अरविंद ने माफ़ी मांग ली थी तो वहां पर इस तरह की कंट्रोवर्सी या इस तरह से लाइव आकर खेसारी ने जो बयानबाजी दी है वो गलत दी है। तो कुछ ने ये कहा है कि होली के फ्लॉप सॉन्ग की ये सारी फ्रस्ट्रेशन है जो खेसारी लाल यादव अरविंद अकेला कल्लू पर निकाल रहे हैं। वैसे आपको बता दें, अरविंद अकेला कल्लू की जो कंट्रोवर्सी थी उसमें अरविंद माफ़ी मांग चुके हैं दो बार और इसे लोगों से अपील की है कि मेरी एक छोटी सी गलती समझकर मुझे माफ़ कर दीजिए। ऐसे में खेसारी का लाइव आकर बोलना वो किसी के गले नहीं उतर रहा है। और तो और खेसारी के बैक टू बैक कई सॉन्ग आए हैं और उन सॉन्ग ने कोई कमाल इस तरह का नहीं दिखाया है जिस तरह का दिखाना चाहिए। तो आप क्या सोचते हैं हमारे इस रिपोर्ट के बारे में? कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न।